पुदी की गैरेंटी दोहजार चौवीज संकल पत्र लोकार पंटर चौदा अप्राइल दोहजार चौवीज का ये दिन क्या कुछ कह रहें जगत प्रकाश्ट आई सुनवाते हैं संसदिय बोर्ड के सभी वरिष सदस्यगर्ण और हमारे पत्रकार मित्रों आज इस संकल पत्र के लाउंचिंग के अश्टर पर हम सब लोग यहाँ इकत्र आये हैं और इस कार्चम में हम सब को आधर्णिय प्रधान मंत्री जी का संबोधन सुनने को मिलेगा और संकल पत्र अगले दोहजार चौबीज से हम किस प्रकार से देश की सेवा प्रधान मंत्री मोदी जी के नित्रत्तु में करेंगे इसके बारे में हम सब लोगों को जानकारी मिलेगी आज इस अफसर पर सबसे पहले तो मैं आधर्णिय प्रधान मंत्री जी का आज के कार्चम में आने के लिए हार्दिक अभिनंदन करता हूँ और स्वाज़त करता हूँ प्रधान मंत्री जी जब भी पार्टी की कोई भी गतिविधी होती है उस गतिविधी के साथ वो अपने आपको जोड़ते हैं और जैसा मैंने पहले भी कहा है कि तमाम प्रधान प्रशासक होने के नाते जिम्मेवारियों को निभाते हुए पार्टी उनकी हमेशा पहली प्रायर्टी रही है और पार्टी को वो हमेशा जब भी हमने समय मांगा तो उनका मिला है आज वो फिल इस चुनावी कारक्रब में और अन्य वस्तताओं के बीच में आप हम सब के बीच में हैं आपका अपना अभिनंदन और स्वागत है आज भारत रतन डॉक्टर भीम्राव अम्बेटकर जी की जन्जेंती है हम सब की ओर से उनको शर्धांजली पूरुवक नमन और हम सब जानते हैं कि डॉक्टर अम्बेटकर जी ने अपना सारा जीवन समाजिक न्याए के लिए पूरी दाकत के साथ समाजिक न्याए की लड़ाई उन्होंने जीवन पर लड़ी ऐसे डॉक्टर भीम्राव अम्बेटकर जी के रास्ते पर चलते हुए भारतिये जन्संग से लेकर भारतिये जन्ता पार्टी हमेशा इस विचार को और समाजिक न्याए की लड़ाई सत्ता में रहे तो भी और सत्ता में न रहे तो भी हमेशा इस समाजिक न्याए की लड़ाई को हम सब लोगोंने लड़ा है हम जानते हैं कि आज संकल पत्र की को लोकारपन होगा लाउंचिंग होगी लेकिन हम सब को यह भी ध्यान में रखना चाहिए कि भारतिय जन्ता पार्टी और शुरू में जन्संकाल से लेकर यह वैचारिक अधिश्टान आइडियॉल्जिकल बेस पार्टी होने के नाते एक विचारों को लगातार आगे बढ़ाते हुए उस वैचारिक अधिश्टान की यात्रा में हम सब लोग समिलित है और हर वार जब चुराव आता है तो उसी वैचारिक यात्रा को आगे बढ़ाने का क्रम हम सब लोगों ने किया है और उसको आगे बढ़ाया है जिस बात को 1952 में शामा प्रशाद मुकर जी ने कही जिसे आगे पंडित दीन दियाल उपाईदय जी ने आगे बढ़ाया उस विचारधारा से हम कभी डिगे नहीं हम उसको समर्पित रहे और उसको आगे बढ़ाने में हम सब लोगों ने भरसक प्रयास किया है और हम कह सकते हैं कि मैनिफेस्टो या संकल पत्र यह उस विचारधारा उस विचारिक अधिश्टान का अनफोल्डमेंट है उसी को आगे किस तरीके से बढ़ाया जाए उस यात्रा को आगे बढ़ाने का काम हम सब लोगों ने किया है हम सब जानते हैं एक समय में हमने एक आप मानवाद की बात कही उसी को आगे हम लोगों ने जब हम सरकार में आए तो अंतोदे के रूप में हम लोगों ने इसको सापित किया और पुड़ान मंतरी मोदी जी ने उसको सरल भाशा में सबको सबावेश करते हुए और सबकी भाशा में उसको सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास से जोडते हुए नीतियों को आगे बढ़ाने का काम किया मुझे याद है कि 2004 में जब प्रणानमंत्री मोदी जी संसद्य दल के नेता सेंट्रल हॉल में चुने गए थे तो उस समय उन्होंने सरकार गाओं के रिकास को समर्पे थे हमारी सरकार जो समाज के अंतिम पाइदान पर खड़ा देखती है उसको समर्पे थे और उसी को कारे रूप देते हुए 2014 से एक लंबी यात्रा करते हुए पिछले 10 वर्षों में प्रधान मंत्री मोदी जी की नित्वत में देश ने इन सारे आयामों को बखूबी जन्ता को गाओं गरीब की चिंता करते हुए उसको आगे बढ़ाने का काम किया है मित्रों मैं यहाँ एक बात और भी कहना चाहता हूँ कि जब देश की जन्ता क्लियर मैंडेट देती है तो नतीजे भी बड़िस पश्टता के साथ आते है हम सब लोग जानते हैं कि 2014 में प्रधान मंत्री मोदी जी की नित्वत में हमारा वोट शेर 31% पहुंचा 282 सीटे हमने लोकसभा की जीती और 2019 में प्रधान मंत्री मोदी जी के नित्वत में हमने अपना ही रिकॉर्ड तोड़ा और हमारा वोट शेर 37.3% तक पहुंचा और हमारा वोट सीट शेर 303 सीटे हम लोग ने लोकसभा में जीती हम ये कह सकते हैं कि इस क्लियर मैंडेट को प्रधान मंत्री मोदी जी ने गाओं के लिए गरीद के लिए वंचित के लिए दलित के लिए हमारे महिलाओं के लिए हमारे युवाओं के लिए हमारे किसान भाईयों के लिए और हमारे वंचित भाईयों के लिए उनको समर्पित किया और उसी तरीके से अगर मैं गाओं की बात करूँ तो आज गाओं मैं यहां प्रधान मंतिजी थोड़ा समय जरूर लेना चाहूंगा लेकिन मुझे याद है उननीस सो तिरानवे में मैं पहली बार विरहायक बना था उस समय हमें अपने विरहान सबाक्षेत्र में लगबग 90 प्रतिशत के गाओं को घूमने के लिए पैदल जाना पड़ता था आज हम कह सकते हैं कि ग्रामीन सरक तीन लाख अस्जी हजार किलो मिटर की ग्रामी सरके बनी है आल वेदर रोड बना और आल वेदर रोड की माज़म से पकी सरके बनी है आज हमारे इलाकों में कोई ऐसा गाओं नहीं रहा जहां हम पकी सरक से पहुँच नहीं सकते हैं यह बदलता भारत की तस्वीर हमने देखी है उसी तरीके से अभी अभी साथ हजार नहीं गाओं को पकी सरकों से जोडने का काम हुआ है और आल वेदर रोड बनी है कभी हमने एक अलपना नहीं की थी कि गाओं का सशक्तिकरन होगा कभी गाओं में भी कोई आप्टिकल फाइबर पहुँचेगा लेकिन आज मुझे कुशी है कि आपके नेत्रतों में एक दो लाख पंचायतों को आपके नेत्रतों में आप्टिकल फाइबर से जोड दिया गया है और उनको भी इंटरनेट फैसलिटीज के साथ जोड़ा गया है गरीब कल्यान की बात करें तो एक समय में ये असंभव सी बात लगती थी कि हम गरीब तक अन पहुँचा सकेंगे लेकिन आपने तरासिदी में भी अफसर ढूंड करके तुर्हान मंत्री गरीब कल्यान अन योजना की स्कीम को आगे बढ़ाया असी करोड की जनता को या तो पांच किलो गेहू या पांच किलो चावल या और एक किलो डाल ये देने की विवस्था की आज उसके कारण हम ये कह सकते हैं कि लगबग पच्चिस करोड लोग भारत की आबादी आज गरीबी की रेका से उपर उठकरके अबब पावर्टी लाइन में आ गई बिलो पावर्टी लाइन से निकल गई ये भी हमारे जावल और इंटरनाशनल मॉनिटरी फंड के अनुसार अती गरीबी भारत में अब एक प्रतिशत से भी कम हो गई है पॉइंट जिरो एक परसंट सेवन परसंट पर लाकर के खड़ा किया है उसी तरीके से आवास योजना मैं यहां बार बार सुनाता हूँ और मुझे वो बार बार इच्छा भी होती है बताने क्योंकि वो धरातल की सच्चाई थी एक समय में हमारे यहां हमारा ब्लॉग दे और मेरे लिए प्रशन होगता था कि यह किसको दे क्योंकि एक अनार सौ पिमार मैं किसके हो दूंगा मैं वीडियो साब को कहता था कि आप ही तरह करो कौन से मापदन पर आप दे सकते हो लेकिन आज चार करोर प्रण मंत्री आवास योजना में पके घर बन गए और आग आज जंधन खाते में पचास करोड़ में से 55.5 प्रतिशत जंधन खाते महिलाओं के नाम पर खाते खुले हैं यानि महिलाओं का सशक्ति करन हुआ ये भी हमें ध्यान में रखना चाहिए उजवला योजना ये योजना आप सब लोग शेहर में रहकर के आपको लगता होगा साहा गैस का सिलिंडर मिल गया लेकिन ये इतनी ही चोटी कहानी नहीं है हमारी बेहने गाउं में पांच बज़े सुबह उटती थी जंगलों में जाती थी लकणीया का number जिलाती थी फूक नी ते फ्ूक पूक करके चोला जिलाती थी धूना को अपने एक च्छातियों पर ल करण नारी सशक्टी करण किस तरीके से हुआ इस उज्जोला गैस के कारण और 10 करोड से 11 करोड 10 करोड सिलेंडर इस तरीके से और गैस के कनेक्शन दिये गए सबसे बड़ी बात है मैं उझे याद है मैं बताना चाहूंगा जब मैं छोटा था और जब मैं कभी भ्रमन पर सुबह सुबह निकलता था तो मैं देखता था कि गाओं की बहने जुंड के जुंड सिर्फ अपने डैनिक नितिक करम के लिए नैशनल हाइवे से होते हुए गाओं और खुले में उनको शौच जाना पड़ता था दैनिक जीवन में अपने इस तरीके का जीवन देखती थी सूरियोदे और सूरियास का इंतजार करना पड़ता था आज 11 करोड इजजद घर बनाकर 11 करोड बहनों को इजजद देने का काम और life with dignity, human dignity, women dignity इसकी चिंता अगर हुई तो वो प्रदान मंत्री मोदी जी के नेत्वत तुमें हुई है वो भी हम सब के ध्यान में है जैसा मैंने कहा हमारा वैचारिक अधिस्थान clear mandate के clear results होते हैं क्लियर मैंडेट आपने दिया उसका क्लियर नतीजा निकला और वह नतीजा यह है हमने 1951-52 में कहा एक देश में दो निशान दो विदान दो प्रधान नहीं चलेंगे हम 1951-52 से यह बात कह रहे थे लेकिन आपने क्लियर मैंडेट दिया और 2019 के 11 6 अगस्ट को 12 370 को अब्रोगेट कर दिया गया धाराशाही कर दिया गया प्रधान मंत्री मोदी जी की इच्छा शक्ती ने उस कारे को पूरा किया मुझे याद है कि पालमपुर का प्रस्ताव पारिथ हुआ था कि हम राम मंदिल बनाने के रास्ते को प्रशस्त करेंगे यह पालमपुर का रिजुलीशन था और पालमपुर के रिजुलीशन से लंबी यात्रा हमने की और हमने वो भी दिन देखे जब कॉंग्रेस के वकील खड़े होकर के नियाइक प्रक्रिया को रोकने का प्रयास करते थे और ये कहते थे कि इससे भारतिय जन्ता पार्टी को फाइदा होगा उनको देश की चिंता नहीं थी उनको रामलैला की चिंता नहीं थी उनको भारत की सल्सक्रिती और गौरव की चिंता नहीं थी वोट बैंक की राजनीती करने वाले लोग उसमें अरंगे लगाते रहे अटकाते रहे लटकाते रहे भटकाते रहे लेकिन पुदान मंतरी मोदी जी के ने में वह रास्ता प्रशस्त हुआ और भव राम मंदिर 22 जनवरी को आपके करकमलों के द्वारा वह आज राम लला वहां रिजाजमान है और उनका प्राण प्रतिश्टा आपके दस दिन के अथक कारकम और अनुष्ठान के बाद आपके करकमलों द्वारा हुआ वह भी हम लोग उने देखा है ट्रिपल तलाक तीन तलाक कोई सोचता नहीं था कि इस विशेक को टच करेंगे कोई इस विशेक पर चर्चा भी करेंगे सुप्रीम कोर्ट से लेकर के समाच के सभी वर्ग मानते थे कि तीन तलाक आज मानवता के लिए एक तरीके से त्रास्दी है इसको तलाक से हम बेहनों को हमारे मुस्लिम बेहनों को हम लोगोंने आजाद किया यह भी हम सब लोगोंने देखा है उसी तरीके से तीस साल से राजनेतिक कारणों से नारी, शक्ति, वंदन और महिलाओं का रिजर्वेशन पर राजनीति होते थे, for 30 years, 30 साल, कोई कुछ नहीं प्रधान मंत्री मोदी जी की फिर से इच्छा शक्ती और आप सब का सहयोग तीस साल से जो कारे नहीं हुआ वो तीन दिन के अंदर प्रधान मंत्री मोदी जी ने नारी शक्ती वंदन विधे को पारिश करके और अगली वार लोक सभा में दोहजार उनतीस में हम तेतीस प्रधिशत सांसरत हमारी महिलाएं बहने होंगी यह भी हम देखने वाले हैं इस तरीके से कारे मैं मजबूत नेत्रतु का एक प्रमान और एक विशे जरूर आपसे चर्चा करना चाहूँगा यह कोविड जब आया तो शायद यह शताबदी का सबसे बड़ा पेंड़मिक था दुनिया नहीं जानती थी कि इस पेंड़मिक से कैसे लड़ा जाएगा दुनिया के नेत्रतु भी नहीं जानता था कि इस पेंड़मिक से कैसे लड़ा जाएगा आपको पता है बड़े-बड़े विक्सित देश अपने निर्ने प्रक्रिया में वो अभी डमाडोल हो गए वो अभी लड़ खड़ा गय है वो अभी नहीं तेह कर पाए कि मानवता जरूरी है या अर्थशास्त्र जरूरी है आर्थिक विशे जरूरी है या मानफता जरूरी है Humanity जरूरी है या Economy जरूरी है और बहुत से देश विक्षित देश Lockdown लगाएं कि नहीं लगाएं लगाएं कि नहीं लगाएं इस बीच में वो पेंडूलम की तरह डोलते रहे लेकिन प्रधान मंतरी मोदी जी का नित्तो मजबूत इरादे दूर दृष्टी इस बात को ध्यान में रख करके प्रधान मंतरी जी ने कहा जान है तो जहान है और Lockdown लगाया और जहां हमारा देश कोरुना से लड़ने के लिए तैयार नहीं था वहीं दो महिने के अंदर करुना से लड़ने के लिए प्रधान मंतरी जी ने देश को तैयार किया और फिर कहा जान भी है और जहान भी है और फिर Lockdown को हटाते हुए और दुनिया के नित्रत ने और दुनिया के लोगों ने इस बात को माना इस बात का लोहा माना कि प्रधान मंत्री मोदी जी का कोरुना से लडने का स्ट्राटिजी और उनका तरीका दुनिया में सापित हुआ कि वो सबसे अच्छे तरीके से मानवता के लिए कारे की आगया इस बात को भी हमने देखा मैं बार बार इस बात का दिक्र करता हूँ हम तो हमेशा रिसीविंग एंड पे रहते थे इस देश में ट्यूबर ग्लोसिस की दवा 25 साल बाद आई कोई दवा 28 साल बाद आई टेटनस की दवा 30 साल बाद आई जैपनीज इंसिपलाइटिस की दवा यह 100 साल बाद आई लेकिन कोरुना प्रदान मंत्री जी ने 20 अपरेल 2020 को टास्क पॉर्स बैठाया और 9 महिने के अंदर 2 दो वैक्सीन दी और 220 करोर डोस दे करके देश के लोगों को बचाने का भी काम किया और देश के साथ साथ दुनिया को भी वैक्सीन मेतरी में सौ देशों को भी हमने वैक्सीन पहुंचाई ये भी हम लोगों ने देखा और डबल डोस के बाद बूस्टर भी लगा ये भी हमने देखा मैं यहां ये भी बतार देना चाहता हूँ कि ये सबसे टीव रगती से चलने वाला वैक्सीन प्रोग्राम था दो सो बीस करोड की जंता को डबल डोस लगाना ये सबसे तीव रगती और डिजिटली इसको सपोर्टेड प्रोग्राम रहा ये भी हमने देखा मित्रों हमारे अभी आदरनी राजना जी मैनिफेस्टो और संकल्पत्र के बारे में आपके सामने सारी बाते रखेंगे लेकिन मैं इतना जरूर कहना चाहता हूँ कि दस साल इस बात का प्रमान है कि देश ने इस बात को माना है कि मोदी की गारंटी गारंटी पूरी होने की गारंटी है इस बात की गारंटी और यहां मैं स्वास्त से जड़ा हुआ विशे ज़रू कहूंगा हम मैं जब स्वास्त मंतरी प्रधान मंतरी मोदीजी ने बनाया 2014 में और जब मैं वर्ल्ड हेल्ट एस्वमिली में गया तो वहां हमारे बारे में ऐसा सोचा जाता था कि ये वान आफ दो फॉलोरिंग कंट्रीज हैं ये फॉलो करने वाले देश हैं और उस समय बात चल रही थी युनिवर्शल हेल्ट कवरेज की यूएच्टी की बात चल रही थी हमने भी नहीं सोचा था कि हम यूएच्टी में कभी कुछ कर सकेंगे लेकिन मोदी जी ने आज वो सबसे बड़ा हेल्ट कवर प्रोग्राम बन गया दुनिया का वह भी हमने देखा और उसके अगली वार जब मैं वर्ल्ड हेल्ट इसमली में गया तो सब ने कहा प्लीज तेल एस सम्थिंग अबाउट आईश्मान भारत तो ये एक हमने दुनिया के चित्र पर भी द दान मंत्री मोदी जी जिसके बारे में जिनका हमें संबोधन मिलेगा वह एक लंबी छलांग भारत को विक्सित भारत को पूरा करने में अपना पूरा योगदान करेगा यही मुझे पूरा विश्वास है इनी शब्दों के साथ मैं पुना दान मंत्री जी का और आप सब का धन्यवाद करता हूँ कि आप सब लोग इस कारकर में शामिल हुए धन्यवाद धन्यवाद अद्यश्जी संकल पत्रक की समीति के अध्यक्ष देश के रक्षा मंत्री आधनिया राजना स्रीन जी को मैं आमलत्रित करता हूँ अध्यक्ष जी सबसे पहले तो मैं आपको धन्यवाद देना चाहता हूँ कि आपने इस संकल पत्र समित की अध्यक्ष दाई तो मेरे उपर सूपा और मुझे इस बात का हरश है तन्तूश भी है कि मोदी जी के नित्रत में हमने देश वाशियों से किया गया हर वादा पूर किया है चाहे 2014 का संकल्प पत्र हो या फिर 2019 का घोशना पत्र हो मोदी जी के नित्रत में हमने अपने हर संकल्प को पूरा किया है जब मोदी जी के नित्रत में हम 2014 के लोकतभा चुनावर लड़ने जा रहे थे तो उस समय में पार्टी का रास्टी अध्यक्ष था डक्तर मुली मनोहर जोसी जी मैंसेस्टो कमिटी के चेर्मेन थे मुली जी का कि आग्रह को ध्यान में रखते हुए पार्टी का जो संकल्प पत्र तयार किया गया था उसमें इस बात का विशेष ध्यान रखा गया था योही संकल्प हम देश के सामने रखें उसे हम निश्शित रूप से पूरा करें मित्रो भाजपा अपने संकल्प पत्रों के माध्यम से जहां स्वाविमानी है और ससक्त भारत के निर्मान का रोड में प्रस्तुत करती है वही समाज के हरवर्ग के विगास और कल्यान के प्रती अपनी प्रतिवद्धता को ही देश के सामने लगती है पांच साल पहले 2019 में संकल्पित भारत, शशक्त भारत के उद्गोश के साथ योगोशना पत्र हम लेकर आये थे उसमें हमने आजादी के 75 वर्स उरे होने पर भारत की एक संकल्पना रखने के साथ जाथ 2047 के भारत की भी रूप रेखा देश के सामने रखी थे उसी भावना के अनूप थे हमने पांच साल के संकल्प लिये थे और मुझे कहते हुए साथ योप परसनता है कि साल 2021 में भारत के विकास्यूम जन कल्यान के लिए जो भी संकल्प हमने लिये आज 2024 तक उन सब को पूरा करने में हमने एक कामयाबी हासिल किये हम लोगों को इस बात का गौरो है कि भाजपा अपने संकल्प पत्र के प्रतीक वादे को पूरा करती है यो हम कहते हैं वो हम करते हैं हमारे वर्ड्स हमारे डीड्स हमारे कृती और हमारे कथन में कभी कोई अंतर नहीं रहा है यह बात आज के वल भाजपा के लोग ही नहीं बलकि देज की नागरिक भी मानने लगे हैं यही विश्वष्णियता हमारी सबसे बड़ी ताकट है हमने यम्मू अकासमीर से धारा तीन सो सब्तर समाप करने की बात कही थी आज धारा तीन सो सब्तर समाप्त हो चुकी है हमने महिलाओं के लिए विधाई संस्थाओं में तैंतिस विश्दी आरक्षन की बात की थी प्रधान मंत्री मोडी जी की प्रेणाव से नए संसर्धोन का उलाटन होते ही पहला कानू नारी शक्ति बंदन अधिनियम के रूप में देश के सामने आया साथ्यों हमारे संकल पत्र में अजुध्या में भग्मान राम के भब मंदर के निर्मान का मार्ग पसस्त करने की बात भी कही गई थी आज अजुध्या में राम लला की नव विग्रह में प्राण प्रतिष्ठा हो चुकी है हमने अपने संकल पत्र में आत्म नर्वर भारत के नर्वान की दिशा में कदम आगे बढ़ाने की बात की थी आज उस दिशा में देश तेजी से आगे बढ़ रहा है साथियों हमने इनुक्लिसिद ग्लोथ समावेशी विकास की बात की थी और गरीब कल्याण के प्रति अपनी प्रतिपद्धत आभी व्यक्त की थी प्रधान मंतरी मोडी जी की गरीब कल्याण के प्रति संबेदन सिल्टा का इससे बढ़ा उदहां और क्या हो सकता है दिया जा रहा है और मोडी जी ने इस योजना को दो जार उंतिस तक चलाने का संकल्प भी व्यक्त किया है ताथियों प्रधान मंतरी मोडी जी के नित्रक्त में हमने पिछले पांच वरसों में संकल्पित भारत शशक्त भारत के संकल्प को पूरा करने पर सफलता पुरवक काम किया है अब हम भारत के 140 करोड नागरिकों के सामने अपना नया संकल्प पत्र प्रस्तुत करने जा रहे है खार्थी जन्ता पार्टी के जिस संकल पत्र को आज हम जन्ता के सामने प्रस्तुत कर रहे हैं उसे तयार करने में बड़ी extensive और comprehensive एक सर्थाई भी की गई है संकल पत्र समित के पास तीन माध्यमों से सुझाओ आए पहला रथ के माध्यमों से सुझाओ हमारे पास आए हमें online inputs भी हम तक आए चार लाग सुझाओ नमो एड़ के माध्यम से भी आए करीब 10 लाग सुझाओ वीडियो के माध्यम से आए ऐसे करीब 15 लाग से अधिक सुझाओ समित के पास आए है जिनकी screening करके हमने उनकी summary तैयार किये उनमेंसे मुख्यमुद्दे गोड़े गए और उस पर चर्चा हुई कि इन मुद्दों पर हम क्या कर सकते हैं इस बात पर भी बिशार हुआ कि हम जो संकल्प लेंगे उनके financial implications क्या हुँगे या विशाय केंद्र का है या राज्य सरकारों से जुड़ा है या समवरती सुची का है इस विशाय से जुड़ी कोई scheme चल रही है या नहीं और इसका हमारे मित्र देशों पर कोई असर तो नहीं पड़ेगा यह भी साहुणानी बरती गई है सभी बातों पर बहुत ही गंभील का पुर्बक विशार हुआ है साथियों हर विशाय की 360 डिगरी analysis करने के बाद हमने विश्यों को 24 ग्रुप्स में बाटा है 24 ग्रुप्स में से बाटा है इनमें से दस सोचल ग्रुप्स बनाए गए जिनमें गरीब, युवा, मध्यंबर्ग, नारी शक्ति, किशान, श्रम शक्ति, मचुआरे, यसमीज, विश्यकरमा, इत्माल, टेडर, वंचित वर्ग, सिनियर सिडिजन यम सबका साथ सबकाविकास, जिसमें समाज के अन्य पिषडे, वा, कमजोर वर्विश्य, शामिल हैं इसी तरह जीवन और गवर्नन्स के जुड़े मुद्दे हैं, कि 14 सेक्टर में माटा गया है इने और इनमें पहला है विश्वबंदू, जिसमें भारत के अन्य देशों के साथ सम्बंद की बात की गई है फिर है सुरक्षिद भारत, जिसमें भारत की आंतरिक और वाहिश सुरक्षा का बीश है तीसरा है तंब्रद भारत, चौथा है ग्लोबल मैनिफेक्टरिंग हब, पांचमा वर्ल्ड क्लास इंफ्राइस्टेक्षर, छठा इज आप लिविंग, साथमा विराशत का विकास आथमा है गुड गवर्नेंज यानि सुसासन, नमा है स्वस्थ भारत, दसमा गुणवर्त पूर्ण सिक्षा, ग्यारहमा है खेल का विकास, बारहमा है सभी शेत्रों का संतलित विकास करना तेरहमा है इन्नोवेशन एंड टेक्नलोजी और चोड़मा है सस्टनेबल इंडिया जहां पर्यावरन से जुड़ी हुई बाते हैं हमारे संकल्पत्र का हर संकल्प मोदी की गारंटी से युप्त है मित्रो आज भारती राजनीट में मोदी की गारंटी 24 कैरेट सोने जितनी खरी मानी जाती है इसलिए मुझे कहने में रंच मात्र भी संकोच नहीं है कि हमारा संकल्पत्र भारत ही नहीं है दुनिया के राजनीतिक दलों के मैनिसेश्टों के लिए एक गोल्ड स्टेंडर्ड है और मुझे पूरा विश्वास है मुझे पूरा विश्वास है जिन संकल्पों को हम यहां रख रहे हैं वह 2047 तक एक विक्षिट भारत के निर्माण के पृष्वान मंतरी मोदी जी के संकल्प को जहां यह आकार भी देगा वही यह विस्तार भी देगा और उसे साकार करने में भी यह मरतगार सावित होगा साथियों मैं यहवी अंत में मैं यही आपको की जानकारी में लाना शाहूंगा इस संकल्प पत्र को तयार करने में अपनी प्रतिदिन की अत्धिक विस्ताओं के बावजूर हम सब के साथ देज रात तक बैठ कर मानि प्रधान मंतरी जी ने हम सभी का मारगर शिद किया उनके पास बैठने के बाद और उनके विचारों सुनने के बाद मैं सुएम इस नटीजे पर पूंचा कैसा होगा हमारा विक्षित भारत जहां इस्तंबन में उनके अंदर पूरी अस्त्वश्चता है वही पर आत्म विस्त्वास है कि यह हासिल होकर रहेगा साथियो इस एलक्षन कमेटी की कन्विरस तिर्मती नर्मला सीतार मनें जी और जितने भी हमारे एलक्षन कमेटी के सरश्य है एलक्षन मैनेसेश्टो कमेटी के उन सभी की योगदान की मैं सरहना करता हूँ और अंत में मैं यह भी कहना चाहूंगा साथी दिन राद सारे सुझाओं को संकलित करना अध्यन करना और उसे संकल्प पत्र के रूप में तैयार करने में जो भूमिका अमारे रेल बंतरी स्री अस्वनी कुवारी वैश्णों निभाई है उसकी भी मैं विछे सरुप से मैं सरहना करना चाहता हूँ इनी शवदों के साथ अपना निवेदन समाब करना संकल्पत्र लोकारपण का आज का दिन विशेश हम सब के लिए है आज 14 एपरिल भारत रत्न पूजनियर डॉक्टर बाबा साहिब भिवरो अम्बेरकर जी की जैनती है और इस शुवद दिवस पर मैं आधनिय प्रधान मंति जी को आधनिय राष्ट्र अद्र जी को और अन्य सभी नेताओं को संकल्पत्र का लोकारपण करने क्या नमर अनुरोद करता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद आधनिय प्रधान मंति जी ने आधनिय प्रधान मंति जी ने कुछ दिन पहले ज्ञान की बात करी थी गरीब, युवा, अन्यदाता और नारी तो ये संकल्पत्र देश के इन सब प्रधरी ग्रूप में उनको सुपुर्ब करना है मैं सबसे पहले डिल्ली के गांधी नगर में रहने वाले रगुवीर जी को मंच पर अमंतित करता हूँ ये अपने स्वयम के छोले कुल्चे की रेडियू लगाकर स्वयम रुजगार चलाते हैं और प्रधान मंतिती स्वयम निजी से लोन लेकर इन्होंने ये शुरू किया मैं आदर के प्रधान मंतिती जी से नमर अनुरूप करता हूँ तो उनको संकल पत्र सुपूर्ट करें श्री रवी कुमार ये युवा है और इन्होंने गजियाबाद के निवास ही है सुमंगला योजना से और आवास योजना में ये लाबारती है मैं आदर्णिय प्रधान मंतिती से अनुरूप करता हूँ हमारे देश के किसान के प्रतित के नाते श्री रामबीर जी जो जज़र हर्याना के निवासी है और जिनको पीम किसान निदी फसल बिमा योजना पशूदन योजना इस सब का लाब हुआ है मैं आदर्णिय प्रधान मंतिती से अनुरूप करता हूँ कि सबीत किसानों के प्रतित बस्तर की अमारी बेहन स्रीमती निलाबती मोर्या चतिस गड़ की रहने वाली है निलाबती बेहन को आवास योजना का लाब हुआ है उजवला योजना का लाब हुआ है महातारी वंदन योजना जो चतिस गड़ की चर्चित योजना उसका लाब हुआ है नलजल योजना का लाब हुआ है सभी बेहनों का एक ट्रतिनी ग्रूप में बहुत बहुत धन्यवाद मैं आदरिया प्रदामन्तिजी से नम्र बिन्ती करता हूँ कि वो अपना संबोधन करें एक रिल बनाई है इस मैनिपेस्ट को लेकर वो दिखाएंगे और उसके बाद आदरिया प्रदामन्तिजी का संबोधन होगा मैं नरेंद्र दामदर्दास्ट मोधी एक व्यक्ति जो आज भरोसे का परियाय बन चुका है एक पाटी जो विश्वास का प्रतीक बन चुकी है पिछले तस साल में इनके विचार देश की आदते बनते गए सबका साथ सबका विकास इनका परिश्रम देश की प्रेरणा बनता गया मैं देश नहीं रुकने दूँगा मैं देश नहीं चुकने दूँगा इनके बोल बदलते गए गारंटी में और सही नियत बदलती गई सही नतीजों में मोदी की गारंटी मतलब गारंटी पूरा होने की भी गारंटी आने वाले पांच साल भी होंगे सेवा, सुशासन और गरीब कल्यान के ये है भाजपा का संकल्ब और मोदी की गारंटी आपने 2014 में गरीब के इस बेटे को देश की सेवा का आउसर दिया और इसलिए मैंने चाना कि जब तक गरीब की हर चिंता दूर नहीं करूंगा मैं चैन से नहीं बैठूंगा अगले पांच वर्षों तक मुफ्त राशन, पानी, गैस कनेक्शन और पी-म सूर्य खर से जीरो बिजली बिल की विवस्था करेंगे आईश्मान भारत से पांच लाख तक का मुफ्त इलाज बिल रहा है आगे मिलता रहेगा ये है भाजबा का संकल्प और मोदी की गैरंटी मध्यम बर्थ परिवारों के पक्के घर का सपना पूरा करेंगे हर परिवार के लिए स्वास्थे सेवाओं का वितार हो नए शिक्षा संक्थान बने और इंफ्रस्ट्रक्चर में सुथार हो और परियावरन स्वच्छ हो ये है आजबा का संकल्प मोदी की गैरंटी मोदी सरकार में पारदर्शी परिक्षाओं से लाखों युवाओं को रोजगार मिला है और पेपर लीक पर भी बड़ा कानून बना है अब इस कानून को लागू करेंगे नैशनल एजुकेशन पॉलिसी लागू होगी हर नागरिक को हाई क्वालिटी शिक्षा प्राप्थ होगी और खेल वीरों तयार हो जाओ हम 2036 में उलिम्पिक्स की मेजबानी करेंगे ये है मोदी की गैरंटी युबाओं के लिए इंफ्रस्ट्रक्चर, इन्वेस्ट्मेंट, मैनिफाक्चरिंग, हाई वैल्यू सर्विस, स्टार्टप्स, तूरिजम और स्पोर्ट्स के माध्यम से लाखों रोजगार के अवसर पैदा करेंगे ये है भाजबा का संखल्प, मोदी की गैरंटी मोदी सरकार का मंत्र है शक्ति की बंदना करते हुए मोदी जी ने लखपती दीदी का विचार रखा और एक करोड बेहने लखपती दीदी बन भी गई है आगे तीन करोड को बनाएंगे महिला स्वयम सहायता समुहों को सर्विस सेक्टर से जोड़ कर नए अवसर देंगे साथी सर्वाइकल कैंसर, ब्रेस्ट कैंसर, औस्टियो परोसिस इत्यादी समस्याओं पर भी खास ध्यान दिया जाएगा महिलाओं के लिए सार्वजनिक स्थानों पर शोचाले बनाए जाएंगे नारी बंदन अधिनियम को लागू करेंगे ये है हाचपा का संकल, मोदी की गैरंटी बीज से बाजार तक किसानों की आई बढ़ाने के प्रयास करेंगे हम श्री अन्न को सूपर फूड की तरह स्थापित करेंगे नैनो यूरिया और प्राकृतिक खेती से जमीन की सुरक्षा करेंगे हम क्रिशी गत्ष शक्ति के रूप में क्रिशी इंट्रस्ट्रक्चर का विशेश विकास करेंगे मच्वारों के जीवन छूते हर पहलू जैसे की नाओ का बीमा, फिश प्रोसेसिंग यूनिट सैटलाइट ड्वारा समय पर जानकारी इन सभी को मजबूत करेंगे मच्छी पालुकों को सीवीड और मोटी की खेती के लिए भी दोट्साहिद करेंगे ये है भाजपा का संकल, मोदी की गैरंटी हम गिग वरकर्ज, माइगरंट वरकर्ज, टैक्सी ड्राइवर्ज, ट्रक ड्राइवर, आटू ड्राइवर, कुली घरों में काम करने वाले श्रमेक, सभी को इश्रम पर जोड़कर उन तक कल्यानकारी योजनाएं पहुँचाएंगे हाईवे पर ट्रक चालुकों के लिए आधुनिक सुविधाएं बनवाएंगे ये है मोदी की गैरंटी भारत की प्राचीन योग की विरासत को एक एमबैसेडर बनकर मोदी जी ने दुनिया तक पहुँचाया है आगे योग का ओफिशल सर्टिफिकेशन भारत देगा ये मोदी की गैरंटी है विश्व भर में धिरुवलुबर कल्चरल सेंटर के माथ्यम से भारत की संस्कृती को विश्व में ले जाएंगे भारत की क्लासिकल भाशाओं के अध्ययन की विवस्था उच्च शिक्षन संस्थाओं में करेंगे पिछले डस साल साक्षी हैं हर वंचित वर्ग को परियता देती है मोदी सरकार आगे दो हजार पचीस को जन जाती एक गौणव वर्ष के रूप में खोशित करेंगे और एक लव्य स्कूल पी-एम जनमन वन उत्पादों में वैलिव एडिशन एवं एको तूरिजम को बढ़ावा देंगे OBC, SC और ST समुदायों को जीवन के हर क्षेत्र में सम्मान देंगे मैं आपको गांची देता हूँ हर सल बेश के नाम हर सल आपके नाम 24 by 7 और 2047 सब जानते हैं मोदी जी जो कहते हैं वो करके दिखाते हैं आगे भारत को Global Manufacturing Hub बनाने की गैरंटी है मोदी जी की और इससे लाखों रोजगार के अबसर पैदा करने की हमारे शेहरों को और लिविबल बनाने की गैरंटी है मोदी जी की Urban Housing, Transportation, Water Management, साप हवा कचरे के धेर से मुक्ती और स्वच पानी के लिए मिशन मोड पर काम करेगी मोदी सरकार विरासत से विकास के भी अंगिनत भव्य सिद्व उदाहरन हम देख चुके हैं पिछले दफ साल देख आगे हम विश्व भर में रामायन उत्सव बनाएं तथा अयोध्या जी का और विकास करेंगे ये है भाजवा का संकल मोदी की गैरंटी मैं अगर प्रसाचार पराजकड़ा प्रहार कर रहा हूँ तो ये आपके बहतर भविश्चे के लिए ही है प्रसाचारी गरीब के सपनों को तोड़ते हैं आपको लूटते हैं भष्टाचार के खिलाब और सक्त का रिवाई होगी परफॉर्म, रिपॉर्म, ट्रांस्फॉर्म का हमारा पत्र शासन के हर क्षेत्र में लागू होगा लागू होगी भारतिय न्यायस सहिता भी वन नेशन, वन इलेक्शन और कॉमन इलेक्टोरल रोल की भी विवस्था आएगी समरिद्ध भारत बनाने के लिए विश्व कर्मा परिवारजन, MSME और छोटे ट्रेडर्स को स्किल सिखाने की, क्रेडिट देने की और उनके उत्पादन को बाजार से जोडने की गैरंटी है मोधी सरकार की याद है हम सबको, 2004 से 2014 तक भारत की अर्थ विवस्था विश्व में 11 स्थान पर अटकी रही और समस्वर्चों में वोधी जी, भारत को 11 से 5 स्थान पर लाए